अब हम प्रश्न नंबर चार कुछ डिफरेंट सवालों को लेने की बात सोच रहे हैं आपके लिए, ताकि आपकी अच्छी तैयारी हो जाए। तो प्रश्न नंबर चार आ, ये कह रहा है कि यदि F of x plus one, f of x plus one is equal to f f of x into f of y for every x and y belongs to real number. इसका मतलब ये है ब्रैकेट में कि एक्स वाई के सभी वास्तविक मान के लिए इस प्रकार से परिभाषित है। कैसे? F of x plus y is equal to f x into f y, और तथा एफ थ्री बराबर पाँच दिया है आपको, एफ डैश जीरो बराबर यानी एक्स बराबर जीरो पर फ़ंक्शन का अवकल गुणांक f dash of zero is equal to seven, तो एफ डैश ऑफ थ्री का मान ज्ञात कीजिए। ये प्रश्न चार कह रहा है। तो है ना बच्चों की ये थोड़ा सा अवकलनीय से के बेस पर है, कंसेप्ट पर है, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट है। तो लीजिए प्रस्तुत है इसका हल। तो बच्चों आप अब हम अगले नए सवाल पर हम ध्यान दें। कुछ डिफरेंट सवाल होते हैं, हर बार ज़रूरी नहीं कि DIFFERENTIABILITY में आपको हमेशा DIFFERENTIABILITY की जांच करने पूछा जाए। हालांकि अवकल गुणांक का कंसेप्ट वही है। तो क्वेश्चन नंबर फोर हम एक नया सवाल ले रहे हैं बच्चों, इस पर ध्यान देंगे। हमको क्वेश्चन में क्या दिया है इस पर ज़रूर ध्यान देंगे। यदि हमें क्वेश्चन में दिया है f of x plus y is equal to f of x into f of y for every, प्रत्येक के लिए इसको पढ़ते हैं, और एक्स और वाई जो है वो रियल वैल्यू है, वास्तविक मान के लिए है। और साथ साथ हमको एफ ऑफ थ्री भी दिया है क्वेश्चन में, फंक्शन का मान एक्स बराबर यानी एफ ऑफ थ्री की वैल्यू उसने पाँच दी है, और साथ साथ हमें differential coefficient at the point x is equal to zero, इसको बोल, बोलते हैं एफ डैश ऑफ जीरो, वो सेवन दिया है। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि आपको एफ डैश अवकल गुणांक बिंदु x बराबर तीन पर या एफ डैश ऑफ थ्री की वैल्यू कैलकुलेट करना है। तो क्वेश्चन थोड़ा नया है बच्चों, क्वेश्चन में क्या-क्या दिया है, बहुत सारी बातें दी हैं, आप ध्यान रखेंगे। फंक्शन में जो वेरिएबल है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, डिपेंडेंट वेरिएबल का सम मल्टीप्लाई फॉर्म में फंक्शन को डिफाइन कर रहा है। एफ ऑफ थ्री पाँच है, F dash of zero, zero पर अवकल गुणांक सात है और तीन पर अवकल गुणांक को हमें कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पर मैं यह कहूँगा कि आपको एफ डैश ए की परिभाषा याद होना चाहिए।
तो इसमें left hand derivative right hand derivative की आवश्यकता नहीं है बच्चों। ये जो direct differential coefficient at point x is equal to a, किसी भी फंक्शन एफ एक्स का x बराबर a पर अवकल गुणांक को बोलते हैं एफ डैश ए। उसकी डेफिनेशन है limit x tending to a f of x minus f of a upon x minus a. ये आपको ध्यान रखना है। अब लिमिट को सिंप्लीफाई करने के लिए आपको मालूम है कि यदि हम माने x की टेंड्स टू ए है तो हम x बराबर a plus H मानते हैं, x बराबर h a plus h मानते हैं। राइट हैंड जैसा आपको प्रतीत हो रहा होगा हालांकि, तो लेकिन इससे आपको ये नहीं समझना है कि हम राइट हैंड डेरिवेटिव निकाल रहे हैं, आर एच डी निकाल रहे हैं, ऐसा नहीं है। इसमें दोनों ये मान के चल रहे हैं कि ये डिफरेंशिएबल है। ऐसा सोचकर आपको एफ डैश थ्री की वैल्यू कैलकुलेट करने क्वेश्चन कह रहा है। तो ए प्लस ये लिमिट सिंप्लीफाई करने का आइडिया है। तो यहाँ पर जब x tending to ए दिख रहा है, चूंकि आपको स्पष्ट नज़र आ रहा है कि limit x tending to a है, तो इसको हम कह सकते हैं कि limit h tending to zero है, उसमें प्लस व्लस करने की आवश्यकता नहीं है। तो जो हम इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे एफ डैश ऑफ ए को, इसी को मैं थोड़ा सा अच्छे से समझा दे रहा हूँ, तो आपको f dash of three calculate करना समझ में आ जाएगा। तो बच्चों आपको स्पष्ट नज़र आ रहा है कि लिमिट यहाँ चेंज कर रहा हूँ, लिमिट को सिंप्लीफाइड कर रहा हूँ। एच टेंडिंग टू ज़ीरो हम कहेंगे और एफ ऑफ एक्स के जगह हमने ए प्लस एच माना है। H tending to zero, a x के जगह एक्स टेंडिंग टू ए के जगह एच टेंडिंग टू ज़ीरो हो गया। ये देखिए यहाँ से समझ में आ रहा है कि एक्स बराबर ए कब होगा, जब एच ज़ीरो की तरफ अग्रसर हो जाए। और, और यहाँ तो एफ ऑफ ए दिख ही रहा है और अपॉन नीचे एक्स के जगह ए प्लस एच रिप्लेस करेंगे, एक्स के जगह ए प्लस एच रखेंगे जो साइड में दिखाया हमने माना है, और माइनस ए। तो ये एक प्रकार से लिमिट का सिंप्लीफिकेशन है बच्चों। तो नो डाउट कि हमें ये समझ में आ गया कि एफ डैश ए की value limit h tending to zero f of a plus h minus f of a upon h होगी।
ये इक्वेशन नंबर वन मान लीजिए, इसको आप टू मान लीजिए। कुछ बच्चे डायरेक्ट इस फॉर्मूले को भी याद रखते हैं, लेकिन मूल कंसेप्ट जो फंडामेंटल कंसेप्ट है, किसी बिंदु x बराबर a पर फ़ंक्शन का अवकल गुणांक, फलन का अवकल गुणांक की परिभाषा समीकरण नंबर एक से स्पष्ट होती है। ये तो उसको सिंप्लीफाइड करके बताया गया है। अब प्रश्न कह रहा है कि f dash f dash of three निकालना है, x बराबर तीन पर फलन का अवकल गुणांक निकालना है, तो a के जगह हम तीन रख देंगे। A बराबर प्रश्न के अनुसार तीन दिख रहा है, साइड में मैंने लिख दिया है, तो लिमिट ये क्या हो जाएगा, limit h tending to zero वैसे ही रहेगा, f of three plus h होगा, माइनस ए के जगह हम इस ए के जगह तीन लिख देंगे और बटे एच नीचे है। अब आ, लिमिट को थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करें तो आपको स्पष्ट नजर आ रहा है, ये जो गिवन है, दिया है प्रश्न है कि ये दो तीन और एच का आ, योग है, तो योग अलग-अलग फंक्शन को के प्रोडक्ट के बराबर है, यानी एफ ऑफ थ्री होगा ये और एफ ऑफ एच होगा और माइनस एफ ऑफ थ्री तो ऑलरेडी है, ये जो प्लस में है वो मल्टीप्लाई अलग-अलग फंक्शन में आ गया, ये यहाँ से समझ में आ रहा है। तो बच्चों आ, आप देख रहे हैं कि एफ ऑफ थ्री जो कांस्टेंट है, एच से विहीन राशि है, एच से मुक्त राशि है, उसको हम लिमिट से बाहर निकाल सकते हैं। तो एफ डैश ऑफ थ्री हमको मिल रहा है f of three limit h tending to zero और एफ ऑफ एच है ये, और एफ ऑफ थ्री कॉमन निकल गया तो ये वन आ गया अपॉन हमको आ, ये स्पष्ट नज़र आ रहा है कि हम आ, आ, इसको एच लिख दे, अपॉन एच लिख दे, एफ ऑफ थ्री कॉमन निकाल दिया है। अब आपको क्वेश्चन में एफ ऑफ थ्री की वैल्यू जो है वो पाँच दी हुई है, तो आ, इसके जगह हम पाँच लिख दें और limit h tending to zero है, एफ ऑफ एच है और माइनस एफ ऑफ जो क्वेश्चन में और एक चीज़ दी हुई है वो है वन जो है एफ ऑफ जीरो की वैल्यू है, एफ ऑफ जीरो की वैल्यू भी क्वेश्चन में दी है, वो वन है, तो हम वन के स्थान पर एफ ऑफ जीरो लिख सकते हैं अपॉन एच, और एच को एच माइनस जीरो लिख सकते हैं या एच ही लिख दें, ज़्यादा अच्छा है। तो ये जो परिभाषा है जिसको मैं बॉक्स में बंद कर रहा हूँ, आप स्पष्ट रूप से देख रहे हैं कि एफ डैश ए की वैल्यू इस फॉर्म में है, तो इसलिए मैंने यह कहा था कि एच माइनस जीरो आप लिख दे तो और स्पष्ट समझ में आ जाएगा। समीकरण नंबर एक से कंपेयर करके देखें, जिसको मैंने बॉक्स में, रेक्टेंगल बॉक्स में बंद किया है। तो एफ डैश थ्री की वैल्यू हमको बच्चों अब मिलने जा रही है, वो तो पाँच है, और, और, और आपको ये भी मालूम है कि ये जो डेफिनेशन है एफ डैश ए की है और यहाँ पर एफ ऑफ जीरो आ रहा है, तो निश्चित रूप से जिसको रेक्टेंगल बॉक्स में मैंने बच्चों बंद करके दिखाया है उसकी वैल्यू आपको एफ डैश ऑफ जीरो नजर आएगी। ये F F dash of zero है जिसको मैंने रेक्टेंगल बॉक्स में बंद किया है, और एफ डैश ऑफ जीरो की वैल्यू भी क्वेश्चन में दी है, तो हमें ये सिंप्लीफाइड होके दिख रहा है कि एफ डैश थ्री की value five into F dash zero की वैल्यू कितनी है, सात। एक्स बराबर जीरो पर फलन का अवकल गुणांक सात है, एक निश्चित राशि है। यही देख लें पाँच और इसके जगह सात, क्वेश्चन में दिया है सात, और ये सिंप्लीफिकेशन किसका है, एफ डैश ऑफ थ्री का है, तो सात पंचे पैंतीस हमें इसका रिजल्ट मिल रहा है। ये इसका आंसर है बच्चों। तो एफ डैश थ्री आपको निकालना था, एफ ऑफ जीरो जो है वो वन है, वो, वो भी क्वेश्चन में दे भी सकता है या आप कैलकुलेट कर लें। एफ ऑफ जीरो निकालने के लिए एक्स बराबर जीरो और वाई बराबर जीरो मान लेंगे तो भी काम हो सकता है कि आप देखिए ये जो क्वेश्चन एफ ऑफ जीरो आपको वन क्वेश्चन में ना दिया हो तो भी आप यहाँ पर ध्यान दें कि हमें फंक्शन की जो वैल्यू है F of x into F of Y दी हुई है और वाई बराबर जीरो मान लें हम। बच्चों मैं ये कह रहा हूँ कि क्वेश्चन में एफ ऑफ जीरो दे या ना दे तो कैसे वन मैंने एफ ऑफ वन के जगह एफ ऑफ जीरो लिखा, ये मैं थोड़ा सा आपको और बता दूं तो और अच्छा होगा। तो एफ ऑफ एक्स ये जीरो जो जोड़ेंगे तो एफ ऑफ एक्स ही होगा, is equal to F of x होगा और ये एफ ऑफ जीरो है, और एफ ऑफ एक्स से एफ ऑफ एक्स का भाग दे देंगे तो आपको एफ ऑफ ज़ीरो की वैल्यू भी आपको मिल गई वन। तो वन का मतलब एफ ऑफ ज़ीरो है। इसलिए मैंने कहा बच्चों की एफ ऑफ ज़ीरो क्वेश्चन में नहीं दिया था, फिर भी मैंने डायरेक्ट वन लिख दिया और क्वेश्चन में दे भी सकता है इजी इजी फॉर्म करने के लिए, और न दिया हो तो फंक्शन की जो डेफिनेशन है उसके आधार पर y बराबर जीरो रख देंगे तो x plus zero f x होगा और ये एफ एक्स एफ एक्स होगा, y के जगह मैं जीरो रख रहा हूँ तो एफ जीरो का रिक्वायरमेंट है, एफ एक्स का भाग दे दीजिए वन, तो one is equal to f zero, इसलिए मैंने वन के जगह, इस वन के जगह एफ ऑफ जीरो लिखा था।